नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HIV और AIDS में क्या डिफरेंस है, क्या फ़र्क है इसके बारे में। आप तो ये दोनों टर्म सुने होंगे, HIV and AIDS, दो एक साथ ही दोनों टर्म को यूज़ किया जाता है, मगर लोगों में कंफ्यूजन रहता है कि लोग इंटरचेंज करके यूज़ करते हैं, कभी बोलते हैं HIV, कभी बोलते हैं एड्स। तो बेसिकली आपको अगर जानना है कि एड्स और HIV में एक बड़ा अंतर है, बहुत बड़ा अंतर है, उसके बारे में इस वीडियो में डिटेल में बात करते हैं। देखो यहाँ पे हम बात करेंगे कुछ कुछ प्रॉपर्टी और उस प्रॉपर्टी के बेसिस पे HIV और AIDS क्या अलग है। इसमें एक छोटी सी चीज़ आपको समझाने की कोशिश करते हैं, तो कि HIV is a virus, human immunodeficiency virus, ये वायरस है, ठीक है, और एड्स जो है वो है बीमारी की नाम, राइट, जिसको कहा जाता है एक्वायर्ड इम्यूनो डेफिशिएंसी सिंड्रोम। तो HIV एक वायरस जो एक डिजीज को, बीमारी को कॉज करता है, फैलाता है, और एड्स है उस बीमारी की नाम। तो चलो अब बात करते हैं जो डिफरेंस है HIV AIDS की बेस्ड ऑन द प्रॉपर्टीज उसके बारे में। तो यहाँ पे आप डिटेल में देख सकते हो मेरे बैकग्राउंड में, आ, मैं थोड़ा यहाँ पे हट जाता हूँ, यहाँ बैकग्राउंड में आप देख सकते हो कि HIV और AIDS का अंतर आपको नजर आ रहा होगा। HIV is a virus that attacks our immune system, जो हमारे इम्यून सिस्टम है बॉडी को उसको अटैक करता है, और एड्स एक सिंड्रोम है जो कि HIV अटैक के बाद बॉडी में तैयार होता है और एज अ बीमारी फैलता है। कॉज, इसके कॉज क्या है? देखो HIV ही कॉज है, मतलब वायरस ही ये बीमारी की कारण है, तो एड्स की कारण भी वायरस ही है, HIV virus ही एड्स का कारण है। अब बात करते हैं ट्रांसमिशन, मतलब कैसे ये फैलता है, एक इंसान से दूसरे इंसान में बीमारी फैलता है। HIV की बात करें, वायरस कैसे रेप्लिकेट करता है, कैसे फैलता है, अनप्रोटेक्टेड सेक्स ये फैलता है, निडल, अगर आप निडल यूज़ कर रहे हैं, वो निडल से ही सिरिंज यूज़ कर रहे हैं, सिरिंज किसी बीमार पेशेंट से, उसके बाद आपके ऊपर शरीर में वही सिरिंज से आपको ब्लड लिया गया या फिर आपको कोई मेडिसिन दिया गया, तो उससे भी ये फैलता है। इसके साथ साथ मदर टू चाइल्ड, माँ से बच्चों में आता है ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, चाइल्ड बर्थ के टाइम ये हो सकता है, ब्रेस्ट फीडिंग के टाइम भी थ्रू मिल्क ये आ सकता है। तो ये सारे ट्रांसमिशन मोड है HIV की। और एड्स की बात करें तो एड्स, जब एड्स किसी को हो जाता है, acquired immunodeficiency syndrome, so immune system बहुत ही वीक हो जाता है, तो हमारा जो प्रतिरक्षा सिस्टम है, इम्यून सिस्टम है, वो वायरस और बैक्टीरिया के खिलाफ उतने आसानी से फाइट नहीं कर पाता है, तो इसके कारण बहुत ज़्यादा बीमार पड़ते हैं हम। तो वहाँ पे किसी इंसान को अगर एड्स हो जाता है तो वहाँ पे धीरे धीरे ये जो है ट्रांसफ़र होगा। सिमिलर प्रोसेस है जो ट्रांसमिशन हमने बात की HIV की, क्योंकि HIV उसके शरीर में मौजूद है तो उसी हिसाब से ट्रांसमिट होगा और इम्यून सिस्टम का जो सेल्स है उसको डैमेज करेगा। एड्स होने के बाद वो डैमेज स्टार्ट हो जाएगा। symptoms क्या आएगा? देखो symptoms हो गया HIV जब किसी को इन्फेक्ट करता है, ये नेसेसरी नहीं है कि HIV इन्फेक्ट किया तो एड्स हो जाएगा। बॉडी पहले कोशिश करेगा फाइट करने का, मगर वहाँ पे प्रॉब्लम आता है। देखो HIV जब इन्फेक्ट करता है किसी को तो बुखार जैसा symptoms आता है, नॉर्मल फ्लू लाइक symptoms, जैसे कि बुखार हो गया, फीवर, हेडेक, सरदर्द, उसके साथ साथ रैश, शरीर में रैश, और मुंह के अंदर देखें तो आपको देख सकते हो कि वाइट डॉट जैसा ऐसे स्ट्रक्चर्स नज़र आता है। उसके साथ साथ फैटीग, बहुत सारा थकान महसूस करना, ये सारे symptoms हो जाता है। इसके साथ साथ धीरे धीरे जब ये बीमारी प्रोग्रेस करता है तो स्टोमक अपसेट, मतलब आपको स्टोमक, जैसे कि वायरल फीवर्स, कुछ कुछ फीवर्स में ऐसा होता है, कोविड में भी ऐसा हुआ था कि स्टोमक अपसेट हो रहा था, तो वो भी होता है। वेट लॉस होता है दिन ब दिन, क्योंकि शरीर अंदर से वीक होता है तो वेट लॉस, और रात में बहुत ज़्यादा मात्रा में स्वेटिंग, एक्सेसिव स्वेटिंग होता है, आपको पसीना आता है ज़्यादा, और इन्फेक्शन, बॉडी में किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा बार बार होना, ये सारे लक्षण होता है HIV इन्फेक्शन आपको हुआ है। क्योंकि HIV होता है तो क्या प्रॉब्लम हो जाता है, इम्यून सिस्टम बहुत वीक हो जाता है। इम्यून सिस्टम वीक होता है तो ऑटोमेटिकली जो इम्यून सिस्टम का क्षमता होता है बैक्टीरिया, वायरस, प्रोटोजोआ के साथ लड़ने का, वो कम हो जाता है। उसके कारण बॉडी बहुत वीक होता है और बार बार इन्फेक्शन होने लगता है। तो इसमें रात भर अब, अब ऐसे जगह रहोगे तो आपको देखो बहुत सारा पसीना आएगा, उसके साथ साथ वेट लॉस होगा, दिन ब दिन आपका वजन जो है घटता रहेगा और बहुत आप वीक फील करोगे खुद में। ये सारी चीज़ सिम्टम एक साथ आता है एड्स की। उसके बाद बात करते हैं डायग्नोसिस। अगर HIV है या नहीं इसको डायग्नोस करना है तो बेसिकली ब्लड में हमें क्या चेक करना है, HIV की एंटीबॉडी। जब भी HIV इन्फेक्शन होता है तो इम्यून सिस्टम उसके खिलाफ एंटीबॉडी तैयार करता है। हालांकि एंटीबॉडी HIV को हरा पाएगा या नहीं वो दूसरी बात है, मगर HIV के खिलाफ एंटीबॉडी ये तैयार करेगा, और जब ये तैयार करेगा HIV के खिलाफ एंटीबॉडी तैयार करेगा, ब्लड में ये एंटीबॉडी मौजूद होता है, हमारे सलाइवा में भी ये एंटीबॉडी मौजूद होता है। तो वहाँ पे आपको देखना पड़ता है कि एंटीबॉडी ब्लड में है या सलाइवा में है या नहीं, उससे भी डायग्नोसिस हो सकता है। और एड्स की बात करें तो देखो यहाँ पे आ, सिर्फ और सिर्फ एंटीबॉडी से नहीं, मगर इन्फेक्शन बॉडी में कुछ है चल रहा है या नहीं वो देखना। कैंसर, कुछ कुछ प्रकार के कैंसर भी हो सकता है, अगर आपको एड्स है तो कैंसर होने की चांस बढ़ जाता है। और C D four cell count body में जो सी डी फोर एक particular type of immune cell है, particular type of immune cell body में, वो सी डी फोर जो सेल होता है उसका जो काउंट है बहुत ही कम हो जाता है, और वो 200 सेल्स पर क्यूबिक मिलीमीटर उससे भी कम हो जाता है। इसके कारण आ, आ, जो है आप डायग्नोस कर सकते हो कि एड्स हो गया, क्योंकि एड्स होने के मतलब ये होता है कि बी फोर जो सी डी फोर सेल होता है उस सेल का जो मात्रा है घट जाएगा। उसके बाद करते हैं ट्रीटमेंट। ट्रीटमेंट कौन कौन सी ट्रीटमेंट अवेलेबल है? देखो HIV is incurable disease right now, इसका कोई इलाज एकदम जड़ से इलाज तो नहीं है, मगर आ, हमारे पास कुछ एंटीवायरल थेरेपीज है। एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी जिसको हम ए आर टी बोलते हैं, जहाँ पे हम जानते हैं कि हम वायरस की जो प्रोग्रेशन है, जो मूवमेंट है, उसको स्लो कर सकते हैं, घटा सकते हैं, कम कर सकते हैं।
तो इसके कारण जो रिस्क होता है एड्स बढ़ने का और एड्स होने का वो घट जाता है। तो जब भी किसी इंसान को HIV हुआ है, डायग्नोज होते हैं और वहाँ पे एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी चलता है, तो चांसेस है कि थोड़ा बहुत जो प्रोग्रेशन का स्पीड है वो स्लो हो जाएगा, थोड़ा कम हो जाएगा। मगर किसी को अगर एड्स डिटेक्ट ऑलरेडी हो चुका है डिटेक्शन, तो वहाँ पे हमारे हमारे सामने आ, बाकी चीज़ों को देखना पड़ता है। मतलब एड्स किसी को हो चुका है तो बहुत वीक हो जाएगा, वज़न घट जाएगा, उसके साथ साथ बार बार इन्फेक्शंस होगा, तो उसको कंट्रोल करने के लिए इन्फेक्शंस के लिए एंटीबायोटिक ट्रीटमेंट, कैंसर होने के चांसेस बढ़ जाएगा तो वहाँ पे कैंसर, एंटी कैंसर ट्रीटमेंट, अलग अलग जोन के ट्रीटमेंट अलग अलग से हमको प्रोवाइड करना चाहिए। एक चीज़ से कुछ काम नहीं बनेगा। यह डिफरेंस होता है HIV और AIDS में। अगर HIV किसी को हो रहा है तो फिर भी वहाँ पे कुछ ट्रीटमेंट दे के हम उसको प्रोग्रेशन को स्लो कर सकते हैं टिल एड्स। एड्स हो गया तो वहाँ पे अलग से कोई मेडिसिन नहीं है हमारे सामने। और प्रिवेंशन, सबसे बड़ा जो दवा है एड्स के लिए, HIV के लिए, वो है प्रिवेंशन। प्रिवेंशन मतलब प्रैक्टिसिंग ए सेफ सेक्स, जहाँ पे आप अनप्रोटेक्टेड सेक्स नहीं करें, तो वहाँ पे ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। नॉट शेयरिंग नीडल्स, जो नीडल यूज़ होता है वो नीडल ठीक ठाक से एक ही बार यूज़ करना है एक ही पेशेंट में। इनफैक्ट हम तो ये भी कहते हैं कि एक ही पेशेंट में अगर आप खुद इंसुलिन ले रहे हो या फिर कोई फैमिली मेंबर इंसुलिन लेते हैं, तो बहुत दफ़ा ये करते हैं कि एक ही नीडल से तीन चार पाँच बार ले लेते हैं खुद इंडिविजुअल में ही, तो वहाँ पे भी इन्फेक्शन की चांस रह जाता है। अगर कुछ कुछ हो जाए वो अलग बात है, मगर नीडल कोई सिंगल यूज़ के लिए ही रखना चाहिए। कोई भी सिरिंज हो वो सिंगल यूज़ के लिए रखना चाहिए। और कभी भी नीडल को आ, किसी भी तरीके से, नो लोग कहेंगे कि यार इसको हम स्टेरिलाइज कर लिए, ये वो कर लिए, फिर भी उसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इसके साथ साथ आपको आपकी अगर फैमिली हिस्ट्री में ऐसा कुछ प्रॉब्लम है या फिर आप कभी-कभी आ, आप, आप ऐसे आ, आपके ध्यान में ऐसा कुछ है कि कुछ आ, बहुत से जगह पे ऐसा होता है ना कि सैलून और बार्बर शॉप, बार्बर शॉप में क्या होता है, एक ही आ, बार वो जो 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 यूज़ होता है to scrape off your hair, वही चीज़ बार बार लोगों में यूज़ होता है। तो किसी आ, इंसान में अगर वो आ, कट हो जाए, ठीक है, और वहाँ पे ब्लड की कोई टच हो जाए, अगर वो पेशेंट HIV कैरी करता है तो ऑटोमेटिकली नेक्स्ट पेशेंट को भी सिंपल कट आता है तो ब्लड टू ब्लड कॉन्टैक्ट हो जाएगा, उससे HIV जो है स्प्रेड हो जाएगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। आपकी जो पर्सनल हाइजीन है अच्छा रखना है, सोशल हाइजीन का भी ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। और स्क्रीनिंग करना चाहिए HIV के लिए, HIV हुआ है नहीं, कुछ कुछ स्क्रीनिंग टेस्ट वो करना चाहिए। और एड्स के लिए भी सेम ही थिंग है, क्योंकि चीज़ तो एड्स HIV के बाद ही आता है, तो एक ही बात होगा। So that's all about the difference between HIV and AIDS. If you like this video, please hit the like button, share this video with your friends and colleagues. Channel को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.